चलिए आज हम बात करते हैं लाल किताब के एक ऐसे उपाय के बारे में जिसमें हमें किसी अंग को चूसने का उपाय बताया जाता है। अब अंग को चूसना यानी कि अगर हम शरीर के किसी अंगों की बात करें तो हमारे शरीर के हर एक अंग किसी न किसी ग्रह को रिप्रेजेंट करते हैं और यही रिप्रेजेंटेशन यानी कि यही ग्रह स्थिति जब हमारी कुंडली में कहीं स्पेसिफिक जगह पर हो, कहीं एक निश्चित जगह पर हो, तब हमें कोई एक निश्चित उपाय करने के लिए भी कहा जाता है ताकि उस ग्रह से संबंधित जो एक स्पेसिफिक जगह पर बैठा हुआ है उस ग्रह से संबंधित हम वो उपाय करके उस ग्रह को सही रख सकें और उस ग्रह से अच्छे फल जो हमारे जीवन में आने चाहिए वो हम प्राप्त कर सकें। देखिए, अंग को चूसना यानी कि हमारे शरीर में अगर हम हाथों की बात करें तो हर एक उंगली एक ग्रह को रिप्रेजेंट करती है। अगर हम अंगूठे की बात करें तो यहाँ पर राहु और केतु की एक बैठक मानी जाती है और शुक्र का प्रभाव माना जाता है। अगर हम हमारे कानों की बात करें तो ये कान हमारे केतु से संबंध रखते हैं। नाक की बात करें तो ये बृहस्पति से संबंध रखती है, यानी कि जो हवा वगैरह जानी है वो बृहस्पति से संबंध रखती है। अब नाक का अगला हिस्सा जो होता है ये बुध से संबंध रखता है। अगर हम होंठ की बात करें तो मंगल बद और मंगल नेक का हिस्सा माना जाता है। अगर हम भौहों की बात करें जो हमारी आईब्रोज हैं तो शनि का हिस्सा माना जाता है। ऐसे ही हमारे शरीर के हर एक अंग और हर एक जो बॉडी पार्ट्स हैं उन पे कहीं ना कहीं ग्रहों का प्रभाव होता है। तो इसी तरीके से अगर मान लीजिए केतु खाना नंबर 12 में हो तब इस केस में इंसान के ऊपर केतु का प्रभाव होता है। अब केतु यहाँ पर बैठकर बहुत ही अच्छी अवस्था का माना जाता है, पर यह केतु कई बार नेगेटिव हो जाता है और नेगेटिव केतु हमारे जीवन में धन, माया और सेहत हर जगह से हमें परेशानियां देना शुरू कर देता है। अगर मान लीजिए केतु खाना नंबर 12 में है और बृहस्पति भी कहीं पर ख़राब है तब इस केस में ये केतु हमारे कुंडली में मंदा माना जाएगा और केतु संबंधी परेशानियां तो आएंगी ही आएंगी, ये बृहस्पति संबंधी परेशानियां भी हमारे जीवन में जाहिर करना शुरू कर देगा। जब कभी भी केतु खाना नंबर 12 का हो तब इस केस में इंसान को ये सलाह दी जाती है कि कभी भी किसी बे औलाद से ज़मीन ना ले। अगर ऐसा व्यक्ति कभी भी किसी बे औलाद से ज़मीन ले लेता है तो खुद भी बे औलाद हो जाता है, यानी कि संतान को कष्ट आने शुरू हो जाते हैं। और ऐसा केतु खाना नंबर 12 का बैठा केतु जब 24 साल का उसका बेटा होगा, यानी कि टेवे वाला कुंडली वाले की अगर औलाद लड़का है और वो 24 साल का हो जाएगा तो समझ लीजिए ऐसे खाना नंबर 12 के केतु वाले की लॉटरी लग जाती है। एक जीवन में हर तरफ से एक सक्सेस और उन्नति के रास्ते खुल जाते हैं। पर केतु खाना नंबर 12 के अच्छे असर तभी जाहिर होते हैं, उसके लिए एक शर्त यह है कि खाना नंबर 2 में ना तो चंद्र हो, ना तो मंगल हो, ना ही शुक्र हो। अगर ये इनमें से कोई भी एक ग्रह या तीनों ग्रह या कोई भी एक एक ग्रह आ जाता है तब इस केस में आपका केतु खाना नंबर 12 का मंदे असर जाहिर करना शुरू कर देता है। मंदे असर औलाद के कष्ट देना शुरू कर देता है, आपको शारीरिक दिक्कतें देना शुरू कर देता है, वैवाहिक जीवन में परेशानियां शुरू कर देता है। ऐसे लोगों की रात की नींदें हराम हो जाती हैं, डिप्रेशन या फिर रात की नींद की दवाई लेना उनको बहुत ज़रूरी हो जाता है ऐसे केस में, क्योंकि ये डिप्रेशन और दिमागी परेशानियां देता है। आपके घर में अकारण खर्चे देना शुरू कर देता है। आपके जो पैसे और एक पैसे का लॉस होना, इसके जो रेशो होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है, यानी कि आमदन कम और नुकसान ज़्यादा। वो नुकसान किसी भी तरह का हो सकता है, चाहे तो किसी घर के मेंबर के लिए सेहत के खर्चे हो सकते हैं या पैसे का लॉस होना हो सकता है, या फिर आपकी कहीं पर कहीं पर पैसे वगैरह फंस जाएं, कोई पैसे ले गया ना देने को आ रहा हो, तब ये सब चीज़ें केतु खाना नंबर बारह से गिनी जाती हैं। अब केतु खाना नंबर बारह में है तो हमें इसको सही रखने के उपाय क्या हैं। अगर आपको ये लक्षण कहीं पर दिखाई दे रहे हैं तो उसका सिंपल उपाय ये है। यहाँ पर उपाय हम करेंगे चंद्र से। चंद्र से कैसे करेंगे? क्योंकि चंद्र की कारक वस्तु है दूध। अब यहाँ पर दूध क्यों ले रहे हैं? क्योंकि केतु जो बैठा है बृहस्पति के घर में बैठा है और यहाँ पर बृहस्पति का उपाय ना कर कर हम यहाँ पर चंद्र के ज़रिए उपाय करते हैं। उपाय कैसे किया जाता है? नॉर्मल आप एक गिलास दूध लीजिए, दूध लेने के बाद उसमें अपना अंगूठा डुबाइए, सीधे हाथ का अपना अंगूठा डुबाइए और इसको मुंह में रखकर चूसिए, यानी कि बारह बार आपको ये अंगूठा चूसना है। लाल किताब का ये केतु खाना नंबर बारह का उपाय है। अब ये अंगूठा चूसते रहना केतु खाना नंबर बारह से संबंधित आपके जीवन में परेशानियों को दूर करेगा। आप ये अंगूठा बारह बार लगातार चूसिए और अपना दूध नॉर्मल जैसे आप पीते हैं पी लीजिए। ये उपाय करने से केतु के मंदे प्रभाव दूर होंगे और केतु को सही रखने के आपको और भी उपाय करने हैं, जैसे कुत्ते की सेवा, कुत्ते को कुछ ना कुछ आप दे सकते हैं, कुत्ता पाल सकते हैं और साथ ही साथ बृहस्पति के उपाय यहाँ पर आपको केसर का तिलक लगाकर करने होंगे। ये जो आप अंगूठा चूसने का उपाय कर रहे हैं, इसके साथ साथ आपको सावधानी ये रख, जरूर रखनी होगी कि अपना चाल चलन जरूर अच्छा रखें, यानी कि चाल चलन किसी तरह की बदनीयती ना रखें, शराबखोरी में ना पड़िए, किसी तरह की पराई स्त्री से संपर्क ना रखिए, क्योंकि ऐसा करने से केतु खाना नंबर बारह में बैठा राहु के ज़रिए आपके जीवन में परेशानियां देना शुरू कर देता है। तो ये एक छोटा सा उपाय है, आपको ज़रूर करना चाहिए। आपको इससे बहुत ही जल्दी रिलीफ मिलना शुरू होगा केतु संबंधी परेशानियों का। अगर शरीर में कहीं परेशानी है, शरीर में केतु संबंधी कान ना कान या फिर आपकी हड्डी या फिर कहीं पर मूत्र संबंधी परेशानी है, तो ये उपाय भी आपको ज़रूर करना चाहिए। बाकी आपको ये जानकारी कैसी लगी ज़रूर मुझे बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।